हेलो फ्रेंड्स वेलकम टूमाय चानल आज हम बनाने वालें बहुत ही टेस्टी सी मिठाई इसे बनाना बहुत ही आसान है जब भी आपका मन करें कुछ मिठा खाने का इस मिठाई को आप छटपट से बनाए और इंजॉय कीजिए बैसे भी फेस्टिव सीजन चल रहे हैं आप मार्केट की मिठाई को आवाइड कीजिए और घर में इस इजी हेल्दी मिठाई को जरू ट्राइ कीजिए तो फिर देर के इस बात की जल्दी से इस मिठाई को बनाना शुरू करते में परफी बनाने के लिहां पर मैंने पीनट्स लिये हैं तो यह ग्राम्स में 200 ग्राम पी तो इसे से रिमूव नहीं हो जाता है तो इसे कंटिनुस चलाते हुए रोस्ट कर लेते हैं यहां पर दो से तीन मिट लगा है और हमारी मुमफली जो है टोस्ट हो गई है देखिए बिल्कुल भी कलर चीन नहीं हुआ है और स्कीन इस तरीके से हम चैक कर लेंगे और फ्लेम को आफ कर देते हैं और इसे एक बरतन में ट्रांसफर कर लेंगे और हमें सारे अपने मुमफल करने में पाझाली के स्कीन को रींफर कर्ना है तो आप चाहें तो इसे हाथ से बिरमल कर सकते हैं या फिर आप किसी कपड़े. इसे डाल करके उसे आप रब करें तो भी इजी रिस की स्किन जो ए वो रिमूव हो जाएगी इसे हम ट्रांसफर कर लेते हैं यहां पर पीनट्स को मैंने एक बोल में ट्रांसफर कर लिया है उसके बाल हम इस तरीके का एक कॉटन का कपड़ा लेंगे आप कोई भी कपड़ा ल जया है तब त्युक्त प्टो लाथने विशुटर है वह बाल दर बुद्न जड़ा कि इसे तरीका से करते हुए आप चाहें तो हाथ से भी कर सकते हाथ से भी निकल जाते हैं इससे क्या होगा बहुत ज़ली निकल जाएंगä हाथ से हमें तो पुर्ण भी लग सकते कितने अ पर नंगी तो फीज़ को जाए नियुदा है अगर आइसे एक घंटे के लिए अच्छे से ग्राइन करें गवारी टो आप मिक्सर जार लिया है उसके बाद हम अपने पीनटी ग्राइन कर लेते है विल्कुल थोड़ा डालेंगे एक बार में हम नहीं ला लेगे यहां पर मैंने अच्छे से इसे ग्राइंड कर लिया है और पल्स मोट पे मैंने मुमफली को ग्राइंड किया था एक दम बारिक हमें इसका पाउडर बनाना है इसे हम बोम में ट्रास्फर कर लेते हैं अगर आपसे पाउडर नहीं बने तो आप यहां पर इसे चलनी से चान कर जो आपके पास दुबारा पीसेस बसते हैं उन्हें आप ग्राइंड भी कर सकते हैं इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं मिल्क पाउडर यहां पर मैंने मिल्क पाउडर डाल दिया है यह मिल्क बटार सब्कारी का तेस्ट टेस्का मिक्स करूए खूझे मिक्स कर दोग्स के लिए नहीं सुगर शीरफ बनाने के लिए लिए पढ़ने आप एक पैन रखी हमिंगे अन्यजह को अंखर देते, तो यहां पर मैंने एक कप से थोड़ा सा कम शक्कर लिये। ग्राम्स में देखेंगे तो यह 1.500 ग्राम शक्कर है। और इसी मेजरमेंट से मैंने 1.5 कप से ज़्यादा थोड़ा सा मूफली लिया था। तो आप मेजरमेंट का धियान ज़रूर रखें। शुगर आप थोड़ सदो से मिडिया डैici करें यहांपर अच्छे से उबाल गया तो हम इसे थोड़ा सा ही बिता कर देक हैं और से पकाने देटे है यहांट को हम चाश्नी को हम स्दोच चैन किरें तो इस थरीके से ऐसे लें और अपने हातों के बीच में तर्व करें जो पाउड्र आप ऊपने को कि पांडर ने अहां पर लिए कि आप से किसे रादर एकर हम प करेंगे लेकिन बिलकुल थोड़ा-थोड़ा एकदम से हम जादा नहीं एट करेंगे और इसे continuous चलाएंगे यह प्रोसेस को हम गैस चालू करके भी कर सकते थे बड़ कभी कभी क्या होता है कि हम जल्दी से mix नहीं कर पाते हैं लंब्स भी आ जाते हैं और इतने में हमारी चाशनी जो है वह ठीक भी हो जाती है तो इस तरीके से हम करेंगे तो जादा बैटर रहेगा और जो बिगनर्स है उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है यह तरीका इस तरीके से अब हम लास्ट में सारा पावडर जो है वो डाल देते है और इसे mix करेंगे इसके बाद ही हम गैस को आउन करेंगे यहाँ पर हमारा मिश्रन चाश करेंगे जब तक यह पैंस सेपरेट ना होने लिए मतलब कि यह डो के शेप में ना जाए तब तक हम इसे कंटिनुस चलाते हुए कुक करेंगे तो इसे कंटिनुस चलाएंगे यहां पर यरा च्छे से दोगाशिप ले रहा है अब थोड़ा सा हम इसमें डाल देते हैं देसी गी तो इहां पर बड़े चम्मच यहां पर देसी गी मैने डाला चाभू जाह दालेंगे और इससे अच्छे से मीक्स करेंगे और इसे 3-4 मिट के लिए और कुक करेंगे जब तक कि घी और हमारा जो मिठाई का मिश्रन है अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता घी डालने से मतलब इसमें थोड़ी सी सॉफ्टनेस आजाएगी वैसे तो मूम फली में अपना एक आईल होता है बट घी डालने से थोड़ी सी सॉफ्टने लास में हम डाल देते हैं यहां पर हाफ टी स्पून इलाइची पाउडर इससे फ्लेवर और ज्यादा बढ़ जाएगा और अगर आप इलाइची पाउडर भी नहीं डालना चाहते हैं तो इहां पर आव रोज एसमस का भी यूज कर सकते हैं उससे भी इस बरफी का टेस्ट अपर फ्लेम को आफ कर दिया है और थोड़ा भी गरम है इसलिए हम इसे चला रहे है ताक यह नीचे लगे नहीं और इसके बाद हम इसे प्ले में शिफ्ट करेंगे वर्फी जमाने के लिए यहां पर मैंने इस तरीकी की ट्रे को घी से गीस कर लिया है और इसमें अब हम आप कोई भी स्टील की प्लेट में भी इसे जमा सकते हैं तो आप हम अपने मिश्रन को इसमें ट्रांसफर कर लिया है और अब हम क्या करेंगे इसे सैट कर देता है तो आप चाहें तो थोड़ा सा हाथ में ग्रीस लगा के इसे हाथ से भी सैट कर सकते है बहुत ही इजी हो ज और एकडम चिकना करतीजिया, इसके उपर छाएं तो थोड़े से ड्राइप फूटस भी करन शानुट सब्सक्राइब कर देखक बहएिए पिरिष्टा से गारिख कर देत लिए तो से इसे ड्राइप अधा़ हंदीत। सेट हो गई है अब हम नाइपसे से कट कर लेते हैं अब हम फली की मिठाई को हम इस तरीके से प्लेट में निकाल लेते हैं और आप इसे 15 से 20 दिन तक के लिए स्टोर कर सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगती है यह मिठाई आप एक बार इसे जरूर ट्राय करें वीडियो पसंद जादा शेयर करें और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे प्लीज सब्सक्राइब करें और मिलते हैं आप से एक नई रेसेपी के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक केर